नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi Organic डेयरी farm में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे पशुओं के ब्याने से पहले क्या संकेत मिलते हैं। डेयरी किसानों के लिए यह जानकारी ज़रूरी है कि वह पशुओं के व्यवहार को समझें ताकि वह आसानी से उनकी समस्याओं को जानकर उनका निदान कर पाएँ। ब्याने की जो अवस्था को जानना पशुपालकों के लिए बहुत ज़रूरी है। सभी पशुओं यदि वह सामान्य अवस्था में नहीं है तो वह संकेत के माध्यम से बताता है। विभिन्न अवस्थाओं में ब्याने से पूर्व भी पशु कुछ संकेत देते हैं। मादा पशुओं के ब्याने के संकेत को समझने से पशुपालक को यह जानने में मदद मिलती है कि पशु चिकित्सा सहायता की कब आवश्यकता होगी। आवश्यकता के संकेतों को मूल रूप से तीन अवस्थाओं अवस्थाओं से गुजरना पड़ता है। ब्याने से पहले के संकेत, ब्याने से 24 घंटे पहले बयाना, गर्भकाल, जेर का निष्कासन करना। ब्याने से पहले के संकेत, ब्याने से 24 घंटे पहले। ब्याने से पहले पशु क्या संकेत देते हैं? मादा पशुओं में ब्याने से पूर्व निम्न लक्षण दिखाई देते हैं। इन संकेतों को जान आप समझ सकते हैं कि पशु जल्द ही ब्याने वाली है। यदि पशु के योनि द्वार के स्वच्छ का रिसाव हो, स्वच्छ एवं सफ़ेद का रिसाव हो तो थनों का दूध से भर जाना प्रारंभ हो, इसे ही पशु के ब्याह करता है। ऐसे में पशु भी भूख खत्म हो जाती है और वह खाने में दिलचस्पी नहीं लेता है। पशु बेचैन होती है और पेट पर लातें मारता है या अपने पार्श्व बगलों को किसी चीज़ से रगड़ने लगता है। श्रेणी श्यानु पीठ की मांसपेशियाँ ढीली पड़ जाती है, जिससे पूंछ ऊपर उठ जाता है। योनि का आकार बड़ा एवं मांसल हो जाता है। थनों में दूध का भराव ब्याने से तीन सप्ताह पहले से लेकर बयाने के कुछ दिन बाद तक हो सकता है। बच्चा जैसे जैसे प्रसव की स्थिति में आता है वैसे वैसे पशु के पेट का आकार बदलता जाता है। ब्याने के दिन का पता लगाना, यदि आपको यह पता करना है कि पशु गाय भैंस का ब्याने का सही समय क्या है तो आप इस तरह से निकाल सकते हैं। जब भी पशु का गर्भाधान कराएँ, हमेशा गर्भाधान की तारीख लिखकर रखें। अगर पशु पुनः मद में नहीं आता है तो गर्भकाल के तीन माह पश्चात गर्भ की जांच अवश्य कराएं। यदि गर्भाधान सही हुआ है तो आप उसके बयाने का समय निकाल सकते हैं, क्योंकि गाय का औसत गर्भकाल 280 से 290 दिन एवं भैंस का 305 से 318 दिन होता है। बयाने के संकेत, बयाने के 30 मिनट पहले से लेकर चार घंटे तक का संकेत है। सामान्य रूप से बयाते समय बछड़े के आगे के पैर और सिर लंबे सबसे पहले दिखाई देते हैं। बयाने का शुरुआती पानी का थैला दिखाई देने से होता है। यदि बछड़े
जानकारी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, धन्यवाद।
को जन्म देता है। प्रथम बार बयाने वाली बछड़ियों में यह समय चार घंटे तक हो सकता है। पशु खड़े खड़े या बैठकर बया सकता है। यदि पशु को प्रसव पीड़ा शुरू हुई तो एक ज, एक ज़्यादा समय हो गया है एक से तो पानी का थैली दिखाई न दे तो तुरंत पशु चिकित्सा की सहायता लेनी चाहिए। गर्भकाल के दौरान जेर का निष्कासन बयाने के तीन से आठ घंटे के अंदर हो जाना चाहिए। सामान्य गर्भकाल जेर के बयाने के तीन से आठ घंटे बाद निष्कासित हो जाती है। अगर बयाने के बारह घंटे बाद तक भी गर्भनाल या जेर न गिरे तो इसे गर्भनाल या जेर का रुकाव कहते हैं। कभी भी रुकी हुई गर्भनाल या जेर को ताकत लगाकर नहीं खींचे, इससे तीव्र रक्तस्राव हो सकता है। कभी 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 पशु की मौत भी हो जाती है। गर्भकाल के समय होने वाले माँ पल रहे बच्चे को अधिक पोषाहार की आवश्यकता होती है, इसलिए पशु को बयाने से दो महीना या अढ़ाई महीना पहले दूध सुखा देना चाहिए। इससे पशु की आदर्श दूध उत्पादन क्षमता सुनिश्चित होती है। बढ़िया क्वालिटी के लिए पशु को हीट में आना न आना 500 ग्राम सफ़ेद प्याज 500 ग्राम सफ़ेद प्याज लें और और पाँच दिन पशु को खिलाएँ। अगले दस दिन किसी अच्छी कंपनी का मिनरल मिक्सचर खिलाएँ, पशु जो है हीट में आ जाती है। और धन्यवाद, thank you, बहुत बहुत।